किसी ने कितने कमाल की बात कही है कि जिसने दर्द छिपाना सीख लिया उसने जीवन जीना सीख लिया इसलिए जमाने से अजनबी हूँ मैं कि फरिष्टे हैं समी और आदमी हूँ मैं अलफाज सिर्फ चुबते हैं खामोशियां को मार ही देती हैं गिले शिकवे तो सब सांस चलने तक ही होते हैं बाद में तो सिर्फ पच्चतावे ही रह जाते हैं जिन्दगी में हम कितने सही वा कितने गलत है यह सिर्फ दो ही शक्ष जानते हैं एक तो परमात्मा और दूसरी हमारी अंतरात्मा सिर्फ सांस से चलते रहने को ही जिन्दगी नहीं कहते आखों में कुछ सवाल और खुआबों का होना भी बहुत जरूरी होता है गलती नीम की नहीं की वो कड़वा है खुदगर्जी तो जीव की है कि उसे मीठा पसंद है कोई छोड़ कर चला गया तो क्या हुआ अब जो मिले उसी में ही दुनिया ठहर जानी चाहिए बिना खुशी के भी जो हसना जानते हैं वो ही असल में खुशी का असल मतलब जानते हैं जिन्दगी के किसी भी दिन को पूसना नहीं चाहिए क्योंकि अच्छे दिन खुशी डेते हैं और बुरे दिन तजुरबा जो की सफर जिन्दगी के लिए बहुत ही स्यादाज जरूरी होता है खुश रहकर गुजारो तो मस्त है जिन्दगी दुख रहकर गुजारो तो तरस्त है जिन्दगी गलतियां ढूंडना गलत नहीं होता पर शुरुआत खुद से ही होनी चाहिए बस सोच का ही फर्क होता है वरना समस्या हमें कमजोर नहीं मजबूत ही बनाती है जिम्मेदारियों की भी एक खुबी होती है ये आपको कभी बिगडने नहीं दे जो दूसरों को हसाने के लिए हस्ते हैं भगवान नहीं कभी रोने नहीं देते याद रखना जिस इनसान से आप सबसे ज्यादा मुख करोगे सबसे ज्यादा दुख भी आपको उसी इनसान से ही मिलेगा यदि कोई इनसान आपको एक ही सबक बार बार सिखाए तो वो गल्ती उसकी नहीं आपकी है यहाँ कोई किसी का नहीं सब को मतलब की बिमारी है मतलब से ही निबते हैं रिष्टे और मतलब की ही रिष्टेदारी है कुछ लोगों को छोड़ना इसलिए भी जरूरी हो जाता है कि अगर आप उने नहीं छोड़ेंगे तो वो आप को कहीं का नहीं छोड़ेंगे मेहनत कभी मत छोड़िये किस्मत के द्वार सिर्फ वही लोग खुल पाते हैं जो किस्मत से ज्यादा मेहनत पर विश्वाश रखते हैं जिसकी सोच में गंदगी होती है उसका चरित्र हमेशा बदबूरी मारता है रिष्टों के बाजार में कुछ इस तरह से रिष्टों को सजाया जाता है उपर से तो अच्छा लिखाया जाता है अंदर से ना जाने क्या मिलाया जाता है इतना काम करिए कि काम भी आपका काम देखकर ठख जाए पैर पर लगने वाली चोट संभल कर चलना सिखाती है और मन पर लगने वाली चोट समझदारी से जीना सिखाती है इश्वर सचे इंसान को थोड़ा कम देता है लेकिन साथ पुरा देता है और गलत के पास सब कुछ होता है लेकिन इश्वर का साथ ही होता है लफसों का इस्तेमाल हिफाज़त से करिए ये परवरिश का बेहतरण सबूत होते हैं दोस्तों जिन्दगी बहुत जोड़ी है इसलिए सभी से मिल जुल कर रहे क्योंकि पता नहीं कब हमारी धरकन बंद हो जाए और हम अलविदा भी न कह पाए खुश रहिए और सभी को खुश रखिए सभी का खयार रखिए सदा मुस्कुराते रहिए कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसी ही प्रेणा दायक वीडियो के साथ हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें